मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए इस रेड बटन को दबाएँ, उसके बाद इस बेल आइकन को दबाना ना भूलें।
हेलो फ्रेंड, मैं Bipin Prasad आपका अपना YouTube YouTube channel Asian maths में स्वागत है। फ्रेंड, आज मैं आप लोगों को नंबर सिस्टम से रिलेटेड प्रॉब्लम्स का डिस्कस करने जा रहा हूँ। फ्रेंड, जो प्रॉब्लम है मैं यहाँ पर लिखा लिख चुका हूँ, एक से लेकर एक सौ तक कितनी संख्या है जो तीन से भाग होती है। इसको सॉल्व करने से पहले मैं कुछ टेक्निक बताना चाहता हूँ। टेक्निक क्या, कुछ चीज़ें आपको बताना चाहता हूँ। जब आप थ्री में टू से भाग दीजिएगा तो यहाँ पर आएगा वन और शेष वन, जीरो लगाएंगे यहाँ दशमलव, तो कितना आएगा इसका वैल्यू 1.5, यानी थ्री में टू से भाग लगाएंगे तो वैल्यू आएगा 1.5। आपको केवल ध्यान रखना है, इस ये जो नंबर है दशमलव के बाद जो भी नंबर है उसको हमें नहीं लेना है, उसको इग्नोर करना है। यानी दशमलव को नहीं लेना है, जब भी लेना है तो पॉजिटिव इंटीजर के, के फॉर्म में वैल्यू लेना है, दशमलव में नहीं लेना है। तो एक से लेकर एक सौ तक कितनी संख्या है जो तीन से भाग होते, इसमें क्या करेंगे, दोनों में आप देखिए सबसे लार्जेस्ट नंबर कौन है, तो देख रहे हैं कि वन और हंड्रेड में सबसे बड़ी संख्या कौन है, हंड्रेड है। तो हंड्रेड को पहले लिखेंगे, बीच में माइनस रखेंगे, वन को बाद में रखेंगे, यानी बड़ी संख्या को पहले और छोटी संख्या को बाद में रखेंगे। किससे इसमें डिवाइड करना है, किससे वह डिविजिबल हो जाता है, थ्री से भाग लग जाता है। आपको खोजना है एक से लेकर एक सौ तक में ऐसी कितनी संख्या है जो तीन से कंप्लीटली डिविजिबल हो जाए, ये आपको देखना है। तो इसमें हम थ्री से डिवाइड करते हैं और इसमें भी थ्री से डिवाइड करते हैं, यही इसका ट्रिक है। तो हंड्रेड में जब थ्री से डिवाइड करेंगे तो इसका वैल्यू इंटीजर के, के फॉर्म में तैंतीस आएगा माइनस, और जब वन में थ्री से भाग कर देंगे तो दशमलव में आएगा, दशमलव को इग्नोर करना है, चूँकि मैं यहाँ बता चुका हूँ, जैसे 1.5 आता है तो दशमलव के बाद जो भी नंबर है उसको इग्नोर करना है, केवल वन को लेना है। तो वन में थ्री से भाग दीजिएगा तो जीरो पॉइंट समथिंग आएगा। तो हमें क्या करना है, दशमलव के बाद जो नंबर है उसको इग्नोर करना है। तो वन में अगर थ्री से भाग दीजिएगा तो इसका वैल्यू कितना आएगा, zero point three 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 and so on. तो दशमलव के बाद जो नंबर है उसको इग्नोर करना है। तो दशमलव के पहले क्या है, जीरो है, तो इसमें माइनस कर देंगे जीरो, तो इसका वैल्यू आएगा थर्टी थ्री। तो एक से लेकर सौ तक कितनी संख्या है जो तीन से भाग होगी, वह है थर्टी थ्री। यानी एक से ले एक से लेकर हंड्रेड तक में तैंतीस नंबर ऐसा होगा जो तीन से डिविजिबल हो जाएगा।
सेकेंड प्रॉब्लम है 100 से लेकर 300 तक कितनी संख्याएँ ऐसे हैं जो 13 से भाग होती है। तो यह प्रॉब्लम, इस प्रॉब्लम में और जो प्रॉब्लम मैं बता चुका हूँ दोनों में कोई डिफरेंस नहीं है, केवल डिजिट का डिफरेंट डिफरेंट है, यानी नंबर का अंतर है। इसमें भी आप देखिए 100 और 300 में बड़ी संख्या कौन है, 300, तो यहाँ लिखेंगे 300। बीच में मैं क्या बताया हूँ, 100 माइनस फिर छोटी संख्या 100, तो 100 डिवाइड करना है, किससे डिवाइड करना है, 13 से, यानी 13 से डिवाइड कर, कर दीजिए। इसमें यह कहा जा रहा है एक से लेकर 100 तक के बीच ऐसी कितनी संख्या है जो 13 से डिविजिबल हो जाएगा। तो क्या मैं क्या हूँ, 300 में 13 से डिवाइड किया हूँ, बीच में माइनस, और फिर 100 में भी 13 से डिवाइड किया हूँ, इक्वल टू। तो 300 में 13 से जब आप डिवाइड करेंगे तो कीजिए 300 में 13 से डिवाइड, तो 13 टू जा 26, रिमाइंडर कितना आएगा 4, यहाँ पर आएगा 0। फिर लगाइए 13 थ्री जा 39, तो यहाँ पर आएगा 1। अब इसके बाद जो भी नंबर आएगा वह सब दशमलव में आएगा, तो दशमलव के बाद जो भी नंबर है उसको इग्नोर करना है, यानी हमें इस कंडीशन में वैल्यू क्या लेना है, 23 ही लेना है। तो इसका वैल्यू हो गया 23 माइनस। इसी प्रकार 100 में 13 से जब आप डिवाइड कीजिएगा तो 7 से लगेगा 91, कैरी आएगा 9। अब आप जब आप लगाना चाहते हैं इसमें और डिवाइड करना चाहते हैं 9 में, तो दशमलव के फॉर्म में आएगा, चूँकि चूँकि आपको लगाना पड़ेगा यहाँ पर 0 लगाएंगे ना, तब जो 0 लगाएंगे तो यहाँ पर दशमलव आएगा और दशमलव के बाद कुछ नंबर आएगा। मैं बता चुका हूँ कि दशमलव के बाद जो भी नंबर है उसको इग्नोर कर देना है। तो वैल्यू हमें कितना आएगा यहाँ पर 7, तो 23 माइनस सेवन, और 23 में जब 7 को माइनस करेंगे तो वैल्यू कितना आएगा, 16 आएगा। सो 100 से लेकर 300 तक ऐसी कितनी संख्या है जो 13 से डिविजिबल हो जाएगा, 16। कितना होगा इसका आंसर, 16। फिर चलते हैं नेक्स्ट प्रॉब्लम की ओर। 1 से लेकर 200 तक कितनी संख्या ऐसी है जो 3 और 4 से भाग होती है, यानी 3 से भी भाग होती है और 4 से भी भाग होती है। इस कंडीशन में हमें करना क्या है कि 3 और 4 का एलसीएम निकाल दीजिए। क्या निकालेंगे हम, 3 और 4 का एलसीएम निकालेंगे। तो 3 और 4 का एलसीएम कितना होगा, अब जानते हैं 12 एलसीएम होगा।
क्लियर? यानी जब इस कंडीशन में जब कहीं तीन और चार से भाग होती है या तीन चार पाँच से भाग होती है तो उस कंडीशन में क्या करेंगे आप, सबका लघुत्तम निकाल लेंगे, यानी एलसीएम निकाल लेंगे। क्लियर? तो प्रोसेस हम वही अडॉप्ट करेंगे। बड़े अंक टू हंड्रेड है तो टू हंड्रेड को पहले लिखेंगे, बीच में माइनस, जो छोटी संख्या वन है तो वन को बाद में लिखेंगे। अब इसमें डिवाइड किससे करना है, मैं बता चुका हूँ तीन और चार का एलसीएम कितना होता है ट्वेल्व, तो ट्वेल्व से इसमें भी डिवाइड कर दीजिए और ट्वेल्व से इसमें भी डिवाइड कर दीजिए। क्लियर? अब टू हंड्रेड में ट्वेल्व से डिवाइड कीजिए रफ में, यहाँ पर देखिए टू हंड्रेड में ट्वेल्व से डिवाइड कीजिए तो ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, यहाँ पर रिमाइंडर कितना आएगा एट, यहाँ पर रखिए जीरो, ट्वेल्व सिक्स जा सेवेंटी टू। अब इसके बाद जो भी नंबर आएगा वह दशमलव में आएगा, तो दशमलव के बाद जो भी नंबर है उसको इग्नोर करना है, मैं यही आपको बता चुका हूँ नियम। तो इसका 200 में 12 से भाग देने पर इसका वैल्यू कितना आएगा 16। अब माइनस जब वन में 12 से भाग दीजिएगा तो हमेशा वह फ्रैक्शन में आएगा, जीरो पॉइंट समथिंग आएगा, आएगा ना। तो दशमलव के बाद जो नंबर है उसको इग्नोर करना है, तो दशमलव के पहले कौन सा नंबर है जीरो, इसमें घटा देंगे जीरो, यानी इसका सोल्यूशन हो गया सोलह। यानी एक से लेकर दो सौ, दो सौ तक ऐसी संख्या जो तीन और चार से डिविजिबल हो कितना होगा सिक्सटीन होगा, नंबर की संख्या सिक्सटीन होगा। क्लियर? अब लास्ट प्रॉब्लम की ओर मैं चलता हूँ। लास्ट में ध्यान दीजिए इसमें क्या है, दोनों में अंतर क्या है। यहाँ पर है थ्री और फोर, इस प्रॉब्लम में थ्री या फोर है। जहाँ भी देखिए क्वेश्चन पढ़ने से पहले मैं इस पर फोकस करूंगा, जहाँ भी देखिए लिखा हुआ है तीन या चार से भाग होती है, इसका मतलब है तीन से भी भाग उसमें लगेगा और चार से भी भाग लगेगा। लेकिन इस दोनों के बीच में जो नंबर दिया हुआ है 200 से 500 तक की कितनी, 200 से लेकर 500 तक कितनी संख्या ऐसी है जो तीन या चार से भाग होती है, यानी तीन से भी भाग होती है चार से भी भाग होती है। लेकिन ध्यान रखना है कि 200 से लेकर 500 तक में ऐसी संख्या हमें मिलेगा जो तीन और चार के लघुत्तम यानी एलसीएम से भी वह डिविजिबल हो जाएगा। सो थ्री एंड फोर का एलसीएम कितना आया ट्वेल्व, यानी ट्वेल्व से भी डिविजिबल होगा। ऐसा संख्या जरूर है 200 और 500 के बीच में। लेकिन यहाँ पर कहा क्या रहा है, तीन से डिविजिबल हो या चार से डिविजिबल हो। तो इसको क्या करना है, बड़ी संख्या 500 लिखिए 500, माइनस टू हंड्रेड। पहले थ्री से डिविजिबल कर दीजिए, इसको भी थ्री से डिविजिबल कर दीजिए, प्लस अब फोर से डिविजिबल कीजिए, क्या फाइव हंड्रेड बाय फोर, तीन या चार से, पहले तीन से डिविजिबल करा मैंने करा दिया, उसके बाद चार से, minus two hundred by four. और मैं क्या बताया हूँ, किसको माइनस करना है, जो ट्वेल्व से डिविजिबल हो जाए वैसी संख्या को हम माइनस कर देंगे। इस प्रकार इस प्रॉब्लम को इस मेथड से हम इजी वे में सॉल्व कर देंगे। तो 500 में 3 से जब आप भाग दीजिएगा तो दीजिए, देखिए कितना आता है 500 में 3 से भाग दीजिए तो, तो 500 में जब आप 3 से भाग दीजिएगा, थ्री वन जा थ्री, यहाँ टू, यहाँ पर जीरो आएगा, तो लगाइए कितना से लगेगा, सिक्स से लगेगा, नहीं तो थ्री सिक्स जा एट्टीन, यहाँ टू, फिर जीरो आएगा, फिर यह सिक्स से लगेगा, यानी one sixty six, one sixty six minus नहीं, फाइव हंड्रेड में जब थ्री से डिवाइड कीजिएगा, क्योंकि वन सिक्सटी सिक्स के बाद जो भी नंबर आएगा वह सब दशमलव में आएगा, तो दशमलव के बाद की कोई संख्या लेना ही नहीं है, क्लियर। तो अब आप देखिए यहाँ पर दिया हुआ है 200 को में थ्री से डिवाइड कीजिए, तो 200 में थ्री से डिवाइड कीजिए, तो 200 में थ्री से डिवाइड कीजिए, थ्री सिक्स जा एट्टीन, फिर यहाँ पर टू आएगा, जीरो, थ्री सिक्स जा एट्टीन। अब जो नंबर आएगा वह दशमलव में आएगा, दशमलव के बाद जो भी नंबर है छोड़ ही देना है, दशमलव के पहले का नंबर लेना है, यानी सिक्सटी सिक्स। सो इसका वैल्यू निकल गया one sixty six minus sixty six plus five hundred में फोर से भाग दीजिएगा तो क्लियर है, कंप्लीटली डिविजिबल हो जाएगा, यानी वन ट्वेंटी फाइव से कंप्लीटली डिविजिबल हो जाएगा, इसमें तो कुछ सोचना ही नहीं है। टू हंड्रेड को आप फोर से डिवाइड कीजिएगा तो कितना आएगा, फिफ्टी आएगा। लास्ट में माइनस, अब फाइव हंड्रेड में ट्वेल्व से डिवाइड कीजिए, तो लीजिए फाइव हंड्रेड में मैं ट्वेल्व से डिवाइड करता हूँ, ट्वेल्व फोर जा फोर्टी एट है ना, और कैरी टू माइनस फिफ्टी में फोर्टी एट को माइनस कीजिएगा तो टू आएगा, फिर जीरो आएगा, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व यानी एट। अब जो भी नंबर आएगा वह दशमलव में आएगा, दशमलव को छोड़ छोड़ देना है, तो इसका वैल्यू आएगा फोर्टी वन माइनस अगेन फिर टू हंड्रेड में ट्वेल्व से भाग दीजिए, तो टू हंड्रेड में ट्वेल्व से भाग दीजिए तो देखिए कितना आता है, ट्वेल्व वन जा ट्वेल्व, यहाँ पर सिक्स आएगा रिमाइंडर, सॉरी एट आएगा रिमाइंडर, यहाँ पर जीरो, ट्वेल्व सिक्स जा सेवेंटी टू यानी एट। अब जो नंबर आएगा वह दशमलव में आएगा, दशमलव के बाद जो नंबर है उसको लेना नहीं है, तो इसमें होगा सिक्सटीन। अब सॉल्व कर दीजिए, वन सिक्सटी सिक्स में सिक्सटी सिक्स जाएगा तो हंड्रेड प्लस वन ट्वेंटी फाइव में फिफ्टी चला जाएगा तो सेवेंटी फाइव माइनस और फोर्टी वन में जब सिक्सटीन को माइनस कीजिएगा तो आएगा twenty five. So one hundred plus seventy five, one seventy five और माइनस ट्वेंटी फाइव इक्वल टू कितना होगा वन फिफ्टी। सो दो सौ से लेकर पाँच सौ तक ऐसी कितनी संख्या है जो तीन या चार से कंप्लीटली डिविजिबल होगा, उसकी संख्या होगा वन फिफ्टी। फ्रेंड, शायद यह प्रॉब्लम आपको समझ में आ गया होगा, क्योंकि मैं कोशिश कर रहा हूं कि आप लोगों के बीच जो भी मैं रखूं वह सरल हो, सहज हो, आसान हो, ताकि आपको समझने में कोई प्रॉब्लम ना हो। फिर अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना नहीं भूलेंगे। फिर मिलूंगा आपसे नए वीडियो के साथ। जय हिंद।